samajwadi party के नेताओं और नीतियों के खिलाफ उन्हीं के कार्यकर्ता और पूर्व पदाधिकारी अब मोर्चेबंदी पर उतारू हो गए हैं, मुखालफत शुरू कर दी है। इस वक्त मेरे साथ samajwadi party के कई पूर्व पदाधिकारी हैं जिन्होंने लंबे समय तक samajwadi party के लिए संघर्ष किया है, लेकिन अब ये पार्टी की रीति और नीति के विरोधी हैं। क्यों है ऐसा, वजह क्या है, हम इन्हीं से जानेंगे। बृजेश यादव जी, किन किन पदों पर रहे samajwadi party में?
मैं लखनऊ यूनिवर्सिटी में छात्र संघ का उपाध्यक्ष रहा, यूथ ब्रिगेड का मैं प्रदेश अध्यक्ष रहा नेताजी के नाम का, युवजन सभा का प्रदेश अध्यक्ष रहा। samajwadi party की कोई ऐसी पोस्ट नहीं रही यूथ की जिसमें मैं रहा नहीं हूँ।
अब क्या दिक्कत हो गई आपको?
देखिए, दिक्कत कुछ भी नहीं है, दिक्कत विचारों का है। अब वो संघर्षों वाली पार्टी samajwadi party नहीं रही। जिस संघर्ष को हम लोगों जब छात्र राजनीति में आए थे तो उस समय देश के श्रद्धेय प्रधानमंत्री आदरणीय अटल बिहारी वाजपेयी जी थे, जो लखनऊ के सांसद थे, और हम लोग चाहते तो हमारे पास मौका था, हम लोग माननीय प्रधानमंत्री जी के साथ जुड़ सकते थे, लेकिन हम लोगों ने राष्ट्रीय युवा प्रभारी के रूप में अखिलेश यादव जी को चुना। लेकिन आज जब इनके साथ लगातार संघर्ष करने पे ये पता चल रहा है कि केवल सिर्फ और सिर्फ राजनीतिक शोषण, केवल परिवारवाद लोगों का यहाँ बढ़ावा है, जिनके पिता विधायक हों, जिनके पिता मंत्री हों, जिसके पिता कोई बहुत बड़े नेता रहे हों, उनके, उनको तवज्जो दिया जाता है। जो गरीब परिवार के नौजवान हैं उनसे सिर्फ नारा और आंदोलन और उनका शोषण होता है। जब उनका यूज हो जाता है तो उनको निकाल बाहर कर दिया जाता है। samajwadi party में एक गैंग है जो samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष के इर्द गिर्द बैठी है। वो गैंग सिर्फ कार्यालय पे बैठ के सिर्फ एक काम करती है कि कौन संघर्षशील नौजवान है, कैसे इसको मिटाया जाए, कैसे ये बड़ा नेता बन रहा है, कैसे इसकी स्वीकार्यता इतनी है।
ये, ये गैंग में कौन कौन है और कौन नेता ऐसा नहीं चाहेगा कि उसके कार्यकर्ता आगे बढ़े?
गैंग ऐसी गैंग है जिनका कोई इतिहास नहीं है राजनीतिक। आप खुद बहुत समझदार पत्रकार हैं भैया।
नाम लेने से क्यों बच रहे हैं?
मैं नाम बिल्कुल मैं नाम ले रहा हूं, नाम उदयवीर का मैंने लिया, अभी सरेआम लिया है। samajwadi party ने उसको एमएलसी बनाया। मैं पूछना चाहता हूं आपके माध्यम से, आप एक चैनल के माध्यम से डिबेट कराना चाहता हूं कि एक सेकंड का उसका आंदोलन हो, कहीं का उसका मोमेंट हो, कहीं संघर्ष में उसका इतिहास हो, तो आप बताइए। वो बृजेश यादव जैसे नेता जिसका 22 साल का राजनीतिक करियर है, जिन्होंने अपने जीवन में कभी भी दलाली नहीं की, जिन्होंने अपने जीवन में कभी भी सादगी को पाया, और आप हमारे जैसे नेता अगर कहीं चुनाव का टिकट मांगते हैं, हम अपने पूरे समाज से, अपने समाज से चंदा लेके हम लोग चुनाव लड़ने का काम करते हैं, और ऐन मौके पे हम लोगों को चुनाव का टिकट ही काट दिया जाता है।
तो आपने 22 साल samajwadi party के लिए संघर्ष किया है, ऐसी क्या योग्यता है उदयवीर सिंह के अंदर जो आपके अंदर नहीं है और आप आज samajwadi party के मुखालफत कर रहे हैं?
वो उसके पास वही सबसे बड़ी योग्यता है जो samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष के कान में जाके जो कह देता है कि बृजेश यादव आपके नाम पे बहुत धन का उगाही कर रहा है। अरे मैं कहना चाहता हूं, कि जितनी भी देश की एजेंसियाँ हैं, उस एजेंसी से जाँच करवाइए आप। बृजेश यादव जब भी सत्ता samajwadi party की रही है, अगर एक चवन्नी का कहीं गलत किए हों, कोई माई का लाल पैदा नहीं है इस धरती पे जो बृजेश यादव पे ये कह दे कि बृजेश यादव ने किसी से नौकरी के नाम पे वसूली की है। ठीक है, हम लोग छात्र राजनीति करके आए हैं, हम लोग आम परिवार के नौजवान हैं, हम आप जैसे भाई से मांग के अपना काम चला लेते हैं, लेकिन हम लोग कभी चोरी मक्कारी और गलत काम नहीं करते हैं। हम लोगों ने एक साधु का जीवन जिया है, अपना घर परिवार छोड़ के आज हम लोगों ने सबको संकट में डाला है। बताइए, अब तो मैं कहीं नौकरी भी नहीं कर सकता, मैं कुछ नहीं कर सकता। इस उदयवीर जैसे नेता ने हम लोगों को सड़क पे ले आके खड़ा कर दिया है। हम लोगों की हत्या हो सकती है, तमाम लोग धमकियाँ दे रहे हैं कि आप लोग ये गलत कर रहे हो, लेकिन मैं भगत सिंह और चंद्रशेखर आजाद जी को याद करके अगर जितने भी अन्याय होंगे उस अन्याय के खिलाफ हम लोग लड़ेंगे और आप लोगों के माध्यम से ये बताने का काम करेंगे <coughs> कि ये जो samajwadi party के जो बहुरूपिये हैं, जो पार्टी को बदल दिए हैं, वो देखिए किस तरह का माहौल बनाए हुए हैं। वो जाके कहते हैं इसको कार्यालय पे सिक्योरिटी से धक्के मरवा दो, जाके कहते हैं इसके लिए गेट बंद करा दो। बताइए, यही पैमाना है।
पीड़ा ये जो आपकी है, जो आप मुझे बता रहे हैं, ये आपने कभी कोशिश नहीं की नेताजी को बताएँ या अखिलेश यादव को बताएँ, कभी बताया उनसे?
अखिलेश यादव जी कभी भी सत्य को सुनना ही नहीं चाहते हैं। सत्य को अगर सुनते तो लाइन से मैं उदाहरण दे दूँगा, पूर्वांचल में और चंदौली तक के नेताओं को खत्म किया गया। आप देख लीजिए ना किस नेता का इतिहास क्या रहा है। और जब से ही उदयवीर पार्टी में सक्रिय हुआ और इसकी गैंग पक्ष सक्रिय हुई है। मैं तो कहना चाहता हूं आपके माध्यम से, आप उदयवीर से कहिए ना कि आओ ना सामने लड़ो, आओ लड़ो। तुम कितने लोगों का कैरियर खा गए, कितने लोग सुसाइड करने जा रहे हैं, कितने लोग राजनीति छोड़ के आज मुझको कम से कम एक लाख लोगों ने फोन मैसेज ट्विटर पे फोन कर रहे हैं कि आपने बहुत हिम्मत का काम किया है, जब से ये पार्टी में था दीमक की तरह चाट गया। इसलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं कि ऐसे कई नाम हैं, जरूरत पड़ेगा तो उन नामों का भी खुलासा करेंगे जिन्होंने samajwadi party को ही samajwadi party के अंदर रह के खत्म कर रहे हैं। इसलिए हम ये प्रण किए हैं कि जब तक uttar pradesh में, पूर्वांचल में, लखनऊ में ये उदयवीर टाइप के कीड़े रहेंगे, इसको जब तक हम लोग यहाँ से हटा नहीं देंगे, पुनः इसको वापस नहीं भेज देंगे, तब तक ये आंदोलन और मोर्चा हमारा जारी रहेगा।
प्रदीप तिवारी जी भी हैं। प्रदीप जी, मैंने तो कानपुर में आपकी राजनीति देखी है, आप भी बड़े पदों पर रहे samajwadi party में। एक बार का किस्सा मुझे याद है, जब आप जन आंदोलन के लिए आप पे कार्रवाई हुई थी, आप पर रासुका तक लगाई गई थी और आप जेल भी गए थे। अब ऐसा क्या हो गया, इतने लंबे समय तक आपने इस पार्टी के लिए संघर्ष किया है, क्या नाराजगी हो गई?
माननीय नेताजी की नीतियों रीतियों से प्रभावित होकर उन्नीस सौ सत्तानवे में हमने samajwadi party ज्वाइन किया था। तमाम साथियों के साथ में छात्र राजनीति के बाद मैंने पार्टी ज्वाइन किया था। उसके बाद माननीय नेताजी ने मुझे 2000 में युवजन सभा का अध्यक्ष बनाया। 2001 में आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav जी को राष्ट्रीय प्रभारी बनाया। ये पहला चुनाव लड़ने आए थे उन्नीस सौ निन्यानवे में। तब से हम लोग, तब से हम लोग इनके गाड़ी के पीछे हम लोगों की रेखें नहीं आई थी। हम लोग इनको अपना, इनके चेहरे पे अपना भविष्य देखते थे, इनको अपना गॉड की तरीके मानते थे। और तब से लेके लंबा समय संघर्ष करते करते दिन रात काम करता, पार्टी के लिए मेहनत करना, इनकी नीतियों रीतियों का प्रचार प्रसार करना, बिल्कुल ईमानदारी मेहनत के साथ में, और कभी किसी प्रकार का कोई आरोप प्रत्यारोप नहीं रहा। हमने अपने पूरे घर परिवार को छोड़ करके तीन तीन महीना चार चार महीना बाहर रहा। आदरणीय अखिलेश यादव जी से मैं पूछना चाहता हूँ कि आपने जो मुझको सजा दी है, ये कौन सी सजा दी है? मैंने आपसे यही कहा था कि मेरा लंबा संघर्ष है, मेरा लंबा अनुभव हो गया है, तो आपको क्या लंबा अनुभव वाला नौजवान पसंद नहीं है? लंबा संघर्ष करने वाला नौजवान पसंद नहीं है? मैं तो भगवान भोले शिव से प्रार्थना करता हूँ कि आपके कान के कच्चापन का, आपका अहंकार का उपकार होना चाहिए, ये प्रार्थना करता हूँ। आपने हम जैसे नौजवान, गरीब परिवार से आए हुए नौजवानों को बर्बाद कर दिया, नस्तनाबूद कर दिया है। चाहे उसमें हम हो, चाहे उसमें बृजेश यादव हो, चाहे उसमें पीडी तिवारी हो, चाहे उसमें राकेश पाल हो, चाहे उसमें अनिल राजभर हुआ करते हैं, चाहे ऋचा सिंह हो इलाहाबाद की, चाहे रोली तिवारी हो। आपने क्यों ऐसा किया आदरणीय अखिलेश यादव जी? मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आज हमारी आत्मा रो रही है, हम किसी मुकाम पे नहीं रहे, हमारे बाल बच्चे रो रहे हैं, हमारा जीवन का संघर्ष आपने ख़त्म कर दिया। मैं कहना चाहता हूं, मैं चार तारीख को आपने बुलाया था मुझे, चार तारीख को मैं मिलने गया था, तो आपने हमारे साथ क्या कहा, क्या कहा? मैंने कहा साहब ये PDA समान वर्ग का विरोधी है, समान वर्ग का नुकसान करेगा, घातक करेगा। तो बोले तुम मुझे उपकार बताओगे? हमने कहा नहीं साहब, आपको 2012 में समान वर्ग ने पूरी ताकत से वोट दिया था, तब आप मुख्यमंत्री बने थे। हाँ, इसके बाद में आप ऐसी बात करेंगे? हमने कहा साहब ये PDA, लोग कहते हैं ये नई पार्टी बन गई है PDA, samajwadi party नेताजी की खत्म हो गई। तो कहते कहते हैं ए उत्तम, ऐसे कार्यकर्ता को पार्टी बना लेना। तो हमने कहा हमको आपकी पार्टी में नहीं रहना, आपकी नीति और रीतियों से मुझे अब नफरत हो गई। जो नेता जिसके पीछे मैंने जीवन दे दिया हो, उस नेता ने हमारे भविष्य को बर्बाद करने का काम किया। मैंने कहा कि मैं मर जाऊंगा, इस चौखट पे नहीं आऊंगा। अखिलेश यादव जी, मैं आपको अपना भगवान मानता था। नेताजी कहते थे, नेताजी कहते थे जब कोई जुल्म जाति करे, अत्याचार करे तो उससे लड़ना चाहिए, उसके खिलाफ बगावत करना चाहिए, उसके खिलाफ धरने पे बैठना चाहिए, चाहे वो मुख्यमंत्री हो, चाहे वो रक्षा मंत्री हो, चाहे वो कितने बड़े पद पे हो। आज हम लोगों ने वही रास्ता अपनाया है। और मैं कहना चाहता हूँ, नेताजी ने जनेश्वर मिश्रा जी को बनाया था, नेताजी ने ब्रजभूषण तिवारी को बनाया था, नेताजी ने मोहन सिंह जी को बनाया था, नेताजी ने राम सेवक यादव को बनाया था, नेताजी ने बेनी प्रसाद वर्मा को बनाया था, नेताजी ने रेवती रमन सिंह को बनाया था, और ऐसे तमाम नेता हैं। मैं कहना चाहता हूं अखिलेश यादव ने किसको बनाया? अखिलेश यादव ने आज जब इस मुकाम पर नौजवान पहुंचा, काम करके मेहनत करके, जब कहीं उसका एडजस्टमेंट अच्छी जगह होता तो उसको खत्म कर देने का काम किया, नस्नाबूद कर देने का काम किया। आज हजारों लोग, आज हजारों लोग उपहास कर रहे हैं कि अखिलेश यादव के साथ में यह नौजवान जुड़ा था, इसके भविष्य के साथ में अखिलेश यादव ने चौपट करने का काम किया है। हम हम कान के कच्चे नहीं हैं। जब नेतृत्व कान का कच्चा होगा तो आप स्वाभाविक बात है कि कार्यकर्ता का दमन हो जाएगा। मेरा दमन हुआ है। अब या, मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ, अब बहुत जल्द एक बड़ी बैठक बुला करके uttar pradesh के डिग्री कॉलेजों में कॉलेजों में घर घर गांव गांव शहर में जा करके मैं नौजवानों को लामबंद करूंगा। जिन नौजवानों को इन्होंने शोषण करने का काम किया है, जिनको अपमानित करने का काम किया, उनको मैं लखनऊ लेके आऊँगा। एक सितंबर के फर्स्ट हफ्ते में बहुत बड़ी बैठक करूंगा और एक मोर्चा बना करके इनको मुँह तोड़ जवाब दूंगा। आने वाली चौबीस के चुनाव में अस्सी नहीं जीरो आउट होंगे। ये नौजवानों का, ये नौजवानों का वादा है।
आप, आप ये तिवारी जी कहना चाहते हो कि samajwadi party कहीं ना कहीं सवर्ण विरोधी होती जा रही है।
समान वर्ग विरोधी, समान विरोधी, समान वर्ग में साहब देख लीजिए, मैंने तो यही कहा साहब ये PDA पार्टी है, ये samajwadi party नहीं रही। ए क्या बोलते हो, ए उत्तम ऐसे कार्यकर्ताओं को मत लेना, तो ऐसे कार्यकर्ताओं को नहीं लेंगे। तो मैंने कहा आपकी पार्टी में मैं रहना भी नहीं चाहता हूं। जब मेरी आप बात नहीं सुन सकते हो, आप मेरी बात को नहीं सुन सकते, आप अपने कार्यकर्ता से अपने उसकी दिल की बात नहीं पूछ सकते, उसने आपको जीवन दे दिया। कार्यकर्ता का और नेता का भक्त और भगवान का रिश्ता होता है। आपने ये रिश्ता खो दिया है। आपने जुल्म जाति करके दमन करने का नौजवानों का काम किया है। हम नौजवान इंकलाब कर देंगे, लखनऊ की सड़कों पे दिखेगा अखिलेश यादव जी आपने दमन किया है, इस दमन का जवाब देंगे। अब याचना नहीं रण होगा, संघर्ष बहुत भीषण होगा।
पीडी तिवारी जी, आपके बारे में तो चर्चा थी कि 2022 में बरह, देवरिया की बरहज सीट से आप चुनाव लड़ने वाले हैं, फिर अचानक ऐसा क्या हुआ, कैसे टिकट कट गया?
देखिए, हम लोग राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के पहले चुनाव से जुड़े थे उनसे, और ईमानदारी से, वफादारी से आदरणीय अखिलेश यादव जी के हर संघर्षों में, जन आंदोलन में हम लोगों ने जेल भी गया। मायावती की सरकार में उनके खिलाफ पहला आंदोलन करके, असेंबली के सामने बड़ा आंदोलन करके हम लोगों को मायावती जी ने गिरफ्तार करके जेल भेजने का काम किया था। आंदोलन और हम लोगों का रिश्ता गहरा था। राष्ट्रीय अध्यक्ष जी सरकार बनाए, हम लोग कोई एक मंत्री का पद भी उनसे नहीं लिए। हम लोग कहे आप मुख्यमंत्री रहिए, हम लोगों के लिए यही कामयाबी है। हम लोग चुनाव के बाद जब संघर्ष किए, बाईस में चुनाव लड़ना हुआ, तब इन्होंने हम हम लोगों ने कहा कि जो आप कहिएगा टिकट हमारे लिए महत्वपूर्ण है, हमारे लिए आप मुख्यमंत्री जी महत्वपूर्ण हैं। तब हमको दो साल पहले ही उदयवीर सिंह नाम का एक ठग है जो एटा में, एटा के कार्यकर्ताओं को और श्रद्धेय नेताजी को मैं दिल से नमन करता हूं कि इस बहरूपिये को लात जूते से मार करके इस धोखेबाज समाजवादी उदयवीर सिंह को, जो माफियाओं का शरणादाता है, गोरखपुर के तमाम माफियाओं को ये बर्दाश्त देने का काम करता है। और जो मजबूत जनाधार के लोग हैं, चाहे वो जिस समाज के हों, चाहे वो यादव समाज के हों, ब्राह्मण समाज के हों, बैकवर्ड समाज के हों, यह उदयवीर सिंह ठगने का काम करता है, अखिलेश यादव को घून की तरह चाटने का काम करता है। यह उदयवीर सिंह जो हमसे तीन साल पहले ही कहा था कि पीडी तिवारी तुमको टिकट इस पार्टी से नहीं लेने दूंगा। यह हमने सोचा कि हमारा नेता बड़ा है, इसकी क्या औकात हमारे नेता अखिलेश यादव के सामने। नेताजी हमसे कहते थे कि तुम देखना अखिलेश बहुत अच्छा बोलता है, इसका साथ मत छोड़ना। नेताजी के अक्स, मुलायम सिंह यादव के जमाने का अक्स मैं अखिलेश यादव जी में देखता था, लेकिन मुझे क्या पता नेताजी तो सबकी सुनते थे, लेकिन मुलायम सिंह के इस हाथ का पता इस हाथ को नहीं होता था, इस हाथ का पता इस हाथ को नहीं होता था। जिस मुलायम सिंह के इस वर्चस्व को, जिस मुलायम सिंह की शानदार नीतियों के हम लोग दीवाने थे कि हम लोगों ने नारा दिया कि जिसका जलवा कायम है उसका नाम मुलायम है। आज उन्हीं के लोगों पर ऐसे ठग उदयवीर सिंह और एक पूर्वांचल में बिना जनाधार का पांच वोट पाने वाला नेता है। मैं पूछता हूं नरेश उत्तम जी पे नेताजी कमेंट नहीं किए थे कि पांच वोट पाता है। ऐसे लोग पीडी तिवारी का कैरेक्टर लिखेंगे। जो व्यक्ति लखनऊ विश्वविद्यालय में छात्र संघ की कोख से निकला, यूनिवर्सिटी में बृजेश यादव उसका कैरेक्टर लिखेंगे, प्रदीप तिवारी अढ़ाई साल जेल रहा इसका कैरेक्टर लिखेंगे, पहली महिला छात्र संघ अध्यक्ष इलाहाबाद विश्वविद्यालय के ऋचा सिंह का कैरेक्टर लिखेंगे। इनका क्या कैरेक्टर है जी? ये एक लाठी किसी पुलिस के खाए हो, पुलिस की दलाली जरूर किए होंगे ये लोग, SP डीएम कलेक्टर की दलाली किए होंगे। मैं तो SP से पंजा लड़ाया हूँ जी, कहीं आप पता कर सकते हो देवरिया से लेके यहाँ तक। अभी जिला पंचायत चुनाव में तिवारी जी आप पता कर लीजिएगा, मोनू दुबे हमारा साथी है, उसका घर गिराया गया, मेरे यहाँ पुलिस की रेड पड़ने का काम हुआ। महाराज जी के यहाँ से बहुत संदेश है, सरकार के ताकतवर मंत्री SP डीएम सब दबाव डालने की कोशिश किए, पीडी तिवारी का सर नहीं झुका, भगवान भोलेनाथ के अलावा मैं इस सर नहीं झुकाता।
एक सवाल है, आपकी विधायकी का टिकट कट गया, इनको भी पद से हटा दिया गया, इनको भी पद से हटा दिया गया, तो ऐसा तो नहीं कि पीड़ा ये है?
नहीं नहीं, पीड़ा ये नहीं है, एक मिनट हमारी बात क्लियर हो जाने, कोई चीज़ नहीं।
कोई पद की पीड़ा नहीं है, कोई पद की पीड़ा नहीं है,
राजनीति में अखिलेश यादव का चेहरा देख के, उनकी मुस्कुराहट देख के ही हम लोग वही पद है हमारे लिए। हमारी बात सुनिएगा एक मिनट और, हमारी बात सुनिए, लेकिन जान के किसी योग्य व्यक्ति को खत्म करना इसका विरोध है।
आप बताएं तिवारी जी, पद से हटाने का कहीं मन में कोई मलाल तो नहीं है?
पद का कोई हटाने का रंज गम नहीं है। जब मैंने कहा कि साहब आप चार से पाँच प्रयोग कर चुके हैं, आपने पचासी पंद्रह किया, आपने कहा ये नई हवा है, नई सपा है, हमने कहा ये नई हवा नई सपा का नहीं जादू चला, नेताजी वाली सपा इसको बनाना पड़ेगा, आंदोलन करना पड़ेगा, विधानसभा के सामने लाठियां टूटें, ये जनता देखना चाहती है। अब ये जनता देखना चाहती है कि अब कोई आंदोलन नहीं है, कोई नीतियां नहीं रह गई। तो बोले कि आप चुप रहिए। मैंने कहा साहब PDA समान वर्ग का घातक है, ये PDA बर्बाद कर देगा। आप जब मुख्यमंत्री बने थे तो समान वर्ग के लोगों ने आपको, माननीय अखिलेश यादव जी, समान वर्ग के लोगों ने भारी संख्या में वोट दिया था। आज आप PDA बना दिया, लोग कह रहे हैं बाहर ये PDA क्या है, PDA पार्टी है, PDA पार्टी है। तो बोले ए तुम्हारा बोलने का अधिकार नहीं है, ये तुम्हारा बोलने का अधिकार है नरेश उत्तम, ऐसे कार्यकर्ताओं को मत लेना। तो मैंने कहा तुम मत, मेरा ये अपमान है, 25 साल का जीवन आपको दिया है, मैं संघर्ष से निकला हूँ, आंदोलन से निकला हूँ, गरीब किसान परिवार का आपने खत्म करने का काम किया है। एक और आपसे कहना चाहता हूँ, कल से लेकर के आज कम से कम 24 घंटे हो रहे हैं, इतनी धमकियां मिल रही हैं, ये अराजक तत्व लोग हम लोगों को जान से मारने की धमकी दे रहे हैं।
हाँ।
मैं हाथ जोड़ के हम लोग प्रार्थना कर रहे हैं माननीय मुख्यमंत्री जी से, आदरणीय uttar pradesh के शासन से कि हम लोगों की हत्या हो जाएगी, ये लोग हमारे घर परिवार के साथ घटना करा देंगे।
मुख्यमंत्री जी से और डीजीपी से कहेंगे कि हम लोगों का ध्यान दें।
इनके अराजक तत्व लोग हम लोगों को फेसबुक पे तो लिखने के बाद छोड़ दो, फोनों पर धमकी दे रहे हैं।
फेसबुक पे लिख रहे हैं, खुलेआम लिख रहे हैं।
इसलिए कहना चाहता हूँ इन लोगों के खिलाफ हम लोगों ने आंदोलन छोड़ा है, अब करो या मरो होगा, कुछ भी हो, हम लोग मर भी जाएंगे तभी नहीं, इनके खिलाफ, इनके खिलाफ हम लोग बड़ी बगावत करेंगे।
बृजेश भाई, पद पर रहते हुए ये पीड़ा कभी व्यक्त की आपने?
बिल्कुल मैंने किया। samajwadi party में आपको एक घटना बता दूं कि जिसका नाम ले रहा हूं मैं, एमएलसी उदयवीर का, नई नई सरकार बनी थी, नई नई सरकार बनी थी और सपा की, और उसमें उदयवीर हम सब लोगों के साथ नीचे बैठा हुआ था, ठीक है, और आम दिन जैसे सब छात्र बैठे होते थे, हमारी उससे बहस हुई। उसकी सोच सिर्फ akhilesh yadav के इर्द गिर्द जाके, और उसके डिक्शनरी में सिर्फ ये है कि संघर्ष से निकला हुआ नौजवान कौन है। उसके डिक्शनरी में ये नहीं कि कौन यादव है, कौन पंडित है, कौन ठाकुर है, कौन राजभर है, कौन कुशवाहा, ये नहीं है। संघर्ष यूनिवर्सिटीज, क्योंकि उसको एक चिढ़न है, कभी वो छात्र नेता रहा नहीं, कभी संघर्ष किया नहीं, कभी आंदोलन किया नहीं। अरे मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि गोरखपुर में जो समीकरण लेके आए, ये कौन लेके आया? राजभर जी को कौन लेके आया? और राजभर जी के खिलाफ कौन किया?
गाड़ी किसने छीना?
अब इतनी ओछी ओछी हरकत,
मतलब ये कहना चाह रहे हैं कि राजभर भी इन्हीं की वजह से भाजपा में गए।
सिर्फ ये सिर्फ ये सिंगल ऐसे व्यक्ति है जिसने ऐसा माहौल बना रखा है कि सब कुछ अच्छा आप कर जाइए, जब ये इसकी ग्रुप वहां पहुंचता है तो बृजेश यादव कहाँ बैठता है, क्या करता है, कौन सा कपड़ा पहनता है, क्या खाता है, यहां तक मॉनिटरिंग की जाती है। इसने पूरे लखनऊ में एक अपनी गैंग बना रखी है। भैया हम लोग छात्र राजनीति से निकले हैं, हम लोग कभी भी दिल वाले लोग हैं, हम लोग गैंग पे विश्वास नहीं करते हैं, हम लोग संघर्ष पे विश्वास रखते
मतलब केवल एक आदमी है, एक मछली तालाब को गंदा कर रही है।
हैं। हम आपको बताएं, इसको किसी ने कहा कि samajwadi party के आप अमर सिंह हो गए हैं, ठीक है, लेकिन अमर सिंह बनने में सात जन्म लगेगा इसको। अमर सिंह ने कभी किसी का नुकसान नहीं किया, किसी गरीब परिवार के नौजवान का नुकसान नहीं किया, अमर सिंह ने कभी किसी का शोषण नहीं किया।
केवल नाम के टाइटल लगा देने से आप बहुत बड़े मठाधीश नहीं हो जाएँगे, आप चाणक्य नहीं हो जाएँगे। चाणक्य ऐसे नहीं होते हैं कि जो है संघर्षशील नौजवान है और अपने ही सैनिक को आप कुचलो। सवाल पद प्रतिष्ठा का नहीं है। हमने भैया लगातार 12 साल सत्ता से बाहर संघर्ष किया है। हम लोगों ने uttar pradesh में जब मायावती जी का सरकार था लगातार संघर्ष किए, छः साल इनका सरकार था भारतीय जनता पार्टी का लगातार।
चलिए अंतिम अंतिम प्रश्न मैं आप तीनों से पूछता हूँ कि ये बताइए कि अगला कदम क्या होगा? क्या भारतीय जनता पार्टी की तरफ देख रहे हैं आप लोग?
नहीं नहीं,
नहीं नहीं, हम लोग अपना मोर्चा बनाए।
देखिए, हमारी लड़ाई ये नहीं है कि मैं सत्ता में जाऊँ और सत्ता में कोई अपनी उपयोगिता सिद्ध करूँ, लेकिन हम लोग राजनीति में आए हैं भैया तो हम लोग कंडा बेचने तो आए नहीं हैं।
मोर्चा बना के संघर्ष, लेकिन राजनीति करने के लिए
अब 22 साल की नौकरी हम लोग 22 साल की संगठन में और पार्टी में राजनीति किए हैं, संघर्ष किए हैं, तब हम लोग कहीं नौकरी तो कर नहीं लेंगे, कहीं ना कहीं राजनीति तो हम लोग करेंगे ही करेंगे। लेकिन अभी हम लोग जनता के बीच में जाएँगे और अपनी बात को रखेंगे। और हम लोग सितंबर के फर्स्ट वीक में एक मीटिंग बुलाए हैं। उस मीटिंग में हमारे छात्र, नौजवान, किसान, मजदूर, जो लोग भी संघर्ष में हैं, जो 20 साल 22 साल किसी भी व्यक्ति के साथ दिए हैं, किसी नेता के साथ दिए हैं और अपने घरों में बैठे हैं, उनसे हम लोग बात कर रहे हैं। और 2024 में पुरजोर विरोध करेंगे हम लोग।
विरोध करेंगे samajwadi party का, तो सपोर्ट किसका करेंगे?
samajwadi party को हम लोग पूरी तरीके से नस्तानाबूद करेंगे। अस्सी का जो ख्वाब दे रहे हैं इनको जीरो पे लाने का काम करेंगे। uttar pradesh के सारे डिग्री कॉलेजों में जाएँगे, uttar pradesh के गांव-गांव जाएंगे, शहर में जाएंगे। जो शोषण किए हुए नौजवान हैं, जिनके साथ इन्होंने गलत किया, सपने दिखा करके लूटने का काम किया है, वो नौजवानों को इकट्ठा करके बिगुल फूकने का काम करेंगे।
सारे असंतुष्टों को एक करेंगे।
बिल्कुल सबको एक करके उनके साथ उनके सम्मान की लड़ाई लड़ेंगे। जो रामचरितमानस के खिलाफ इन लोगों ने बयान दिया, ये एक दिन का समाजवादी नहीं है स्वामी प्रसाद मौर्य। इसने रामचरितमानस जो मेरे आस्था का केंद्र है, मेरे घरों में जब मैं बचपन में थोड़ा सा होश संभाला तो मेरे बाबा पंडित राम स्वर्गीय रामविलास तिवारी जी ने हमको गीता और रामायण दिखाने का काम किया और मुझे कहते थे कि तुम कुछ करना ना करना, हमारा पैर छूना ना छोड़ना, इस गीता और रामायण का पैर छू के जाओगे हरदम तुम विजय हासिल करोगे। हम लोग तो उस, उस धरा के हैं, उस बरहज की पावन धरती से हम लोग हैं। इस स्वामी प्रसाद मौर्य ने रामचरितमानस का अपमान करके पूरे समाज को राम के और कृष्ण के आस्था पे रखने वाले पे कुठाराघात किया है। ये ढोंगी है, ये पाखंडी है और इसका एक दिन का समाजवादी आंदोलन का इतिहास नहीं है यह। और इसकी वो इसके लिए एक ही कहूँगा कि इसकी बेटी खुद बीजेपी की मेंबर पार्लियामेंट है। इसकी बीजेपी की बेटी ने अभी बयान दिया था कि मेरे पिता भी यहाँ आ सकते हैं। अभी भी आंख नहीं खुल रहा है तो पीडी तिवारी क्या कह सकता है। मैं तो कह सकता हूँ बस कि जो दिन रात सौहर बदलती रहे, ऐसे मालन पे कैसे भरोसा करें, फूल खिलने से पहले कली तोड़ ले, ऐसे मालन पे कैसे भरोसा करें।
बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो samajwadi party के असंतुष्ट नेता हैं, पदाधिकारी रहे हैं, साफ तौर पर ये आरोप लगा रहे हैं कि अखिलेश यादव कुछ ऐसी मंडली के बीच में घिरे हुए हैं जो सामान्य कार्यकर्ताओं की बात उन तक ना पहुंचने देते हैं और ना उस पर अमल होने देते हैं। कैमरामैन फैसल के साथ संजय त्रिपाठी, ABP news, लखनऊ।